नमस्कार आप सुन रहे हैं रेडियो हिंदुस्तान और मैं मनीशा लेकर आई हूँ आपके लिए कुछ खास बात तो आज मैं बात करूंगे मिठाईयो के मित्रो मिठाईया स्वाद तो उनका लाजवाब होता ही है ना केवल वो हमारी टेस्ट बर्ट्स को सेटिसफाई करती हैं बलकि हमारे मन को भी तरप्त करती हैं और साथ ही साथ जो हमारे अंगिनत मिस्ठान हैं वो हमें जीवन के कुछ गहरे संदेश भी दे कर जाते हैं तो ऐसी ही एक पोस्ट मैंने देखी सोशल मीडिया पर और मेरा मन किया कि मैं इसे शेयर करूँ अपने ओडियंस के साथ तो दोस्तों बात करते हैं जलेवी गर्मा गर्म क्रिस्पी जलेवी वाह सुबह का नाश्ता हो और जलेवी हो क्या बात है और जलेबी साथ में हमें क्या संदेश देती है एक कहावत भी है कहा जाता है कितना सीधा है वो जलेबी की तरह तो ये तो बात वी जरा हसी मजाग की लेकिन जलेबी हमें क्या संदेश देती है ये भी जानिये जरा जनाब आकार माईने नहीं रखता सभाव माईने रखता है आकार यानि की साइज माईने नहीं रखता तो रखता क्या माईने है फिर आपका सभाव जीवन में उल्जने कितनी भी हो जीवन में उल्जने कितनी भी हो और आप उनके बीच में गोल-गोल घूमते रह जाएं लेकिन उल्जिनों के बीच भी रसीले और मधुर रहो और साथ में कैसे रही है? क्रिस्पी दूसरा माई फेवरेट रोशगुला वाउ, सफेद रसगुला क्या बात है उसकी कोई फर्क नहीं पड़ता, तो क्या संदेश देता है हमें रसगुला? कोई फर्क नहीं पड़ता कि जीवन आपको कितना निचोड़ता है अपना असली रूप सदा बनाई रखे तो दोस्तों है ना क्या खास बात रसगुले का रसगुला और साथ में एक बहुत सुन्दर टिप भी मिल गया हमें जीवन जीने का यनि की आम के आम और गुटलियों के दाम तो नेक्स टाइम जब भी आप रसगुला खाएं तो मेरी बात पर भी जरा गौर फर्माईएगा अब आती है लड़ू की बारे जब भी कोई खुशी का मौका हो तो बाटते हैं हम लड़ू अब लड़ू हमें क्या संदेश दे रहा है बूंदी बूंदी से लड़ू बनता है यानि की छोटे छोटे प्रयास से ही सब कुछ होता है और जब वो छोटे छोटे प्रयास मिलकर इखटे हो जाते हैं तो बन जाता है एक लड़ू तो जीवन में करते रहिए इमानदारी से मिठास के साथ छोटे छोटे प्रयास और फिर जब वो छोटे छोटे प्रयास हो जाएंगे मिल जाएंगे एक साथ तो बन जाएगा जीवन की सफलता का जीवन की खुशियों का लड़ू तो करते रहिए सकारात्मत प्रयास अब आती है बारी सोन पापड़ी जो सबसे ज़्यादा ट्रेवलिंग करती है फेस्टिवल्स पर एक जगा से दूसरी जगा पर एक जगा से दूसरी जगा पर कोई उसे अपने पास नहीं रखता हाला कि कुछ सोन पापड़ी लवर्स भी होते हैं और जिनकी फिर्स्ट चॉयस होती है सोन पापड़ी माई सोनी अब सोन पापड़ी क्या सिखाती है? कौन सा संदेश देकर जाती है? हर कोई आपको पसंद नहीं कर सकता लेकिन बनाने वाले ने कभी हिम्मत नहीं आ रही यानि कि अपने लक्षे पर टेके रहो दुनिया चाहे कुछ भी कहे सोन पपड़े बनाते रहिए और आगे सर्कुलेट करते रहिए इतना सर्कुलेशन तो मुझे लगता है इतनी वेलोसिटी आफ मनी भी नहीं होती होगी जितना सोन पपड़ी का सर्कुलेशन होता है अब नेक्स्ट आती है जरर रिच, नजाकत, मर्सिडीज, ब्यम डबलू रेंज वाली काजू कतली काजू कतली आपने आपको इतना सस्ता न रखे काजू कतली का संदेश सुनिये आपने आपको इतना सस्ता न रखे इतना लोकास्त न बनाए कि रहा चलता कोई भी आपका दाम पूसतर है भाईया कितने का है भाईया क्या दाम है आंतरी गुडवत्ता हमें सबसे अलग बनाती है यानि कि set your own class, set your own price you are priceless कि हर कोई, हर कोई Tom, Dick and Harry कोई एरा गेरा नत्थू केरा आपकी ओर नजर उठा कर भी न देखे बलकी classy, standard वाले लोग ही आपका रसास्वादन करे काजू कतली बनाईए अपना एक अलग ब्रेंड बनाईए अपनी आंतरी गुडवत्ता बनाईए अपनी एक उची क्लास उची सोच, उची पसंद काजू कतली, काजू कतली, काजू कतली हब आता है, गुलाब लेकिन गुलाब के साथ जामून को जोड़ दिया जाए तो वो बन जाता है, गुलाब जामून और हमें क्या संदेश देता है गुलाब जामून सफ्ट होना कमजोरी नहीं है सफ्ट होना कमजोरी नहीं है ये आपकी खासियत भी है टेलिकेट, सिफिस्टिकेटिड, नजाकत, नफासत से भरे हुए टेस्टी-टेस्टी, गर्मा-गरम, गुलाब जामून होट-होट, क्या बात है साथ ही, गुलाब जामून हमें ये भी बताते हैं नम्रता, नम्रता यानि की ह्यूमिलेटी ये भी एक विशेश गुड़ होता है तो जो जितना पलाइट होता है वो इतना sweet होता है और sweetness की बात ही अजब और गजब होती है अब आते हैं बेसन के लड़ू बेसन के लड़ू जिनका भोग लगाया जाता है हनुमान जी को जिनका भोग लगता है ब्रस्पतिवार के दिन विश्वो जी को भी प्रस्पतिदेव जी को भी तो बेसन के लड़ू हमें क्या संदेश देते हैं यदि दवाव में बिखर भी जाएं तो फिर से बंद कर लड़ू हुआ जा सकता है यानि कि जीवन की बाद हैं परिशानिया यदि आपको बिखेड दें तो भी हिम्मत नहारे फिर से बंद ये फिर से अपने बिखरे हुए मनोबल को उचा करिए और फिर से बंद ये और साथ में मिलकर रहिए समय के साथ कभी-कभी उच नीज हो जाती है और जैसकी कहा जाता है कि जहां चार बरतन होते हैば वो खटकते तो हैं ही लेकिन उन खटकने के साथ ही आप उसे औरकेस्ट्रा की बीट बना दीजिए और जिस पर पूरी फैमिली एक साथ मिलकर डेंस करिये तो क्या हो जाएगा? Unity is strength, enjoy your life, team spirit should be there गाए भगाए कभी लड़ भी लिये, चार बरतन खटक भी लिये तो भी तो क्या करे? अरे उस बीट पर थोड़ा सा रिदम में थिरक भी लीजिए अब इसी के साथ एक्स्प्लोर करके लाओंगी मैं मनीशा और भी नई नई घ्यान की बाते फन के साथ तो तक तक सुनते रहे और रेडिय हिंदुस्तान आशा करती हूँ इन्ही मिस्ठानों की तरह से आपके जीवन में भी आए मिठास मंगल मैं हो गान जीवन में चारो और हो प्रसनिता का वास तो सुनते रहे रेडिय हिंदुस्तान खाते रहे मिठाईया सुनते रहे मनीशा को नई नई आइडियास के साथ तब तक खाईये मिस्ठान और याद रखिये मेरे इन अजब गजब टिप्स को आएंगे बड़े काम